खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जनतन्तर टीवी एंड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट यूपी के जालॉन में देर रात एक आगस फैक्टरी में भी शड़ाग लगई जिसे फैक्टरी में रखा लाखो कमाल जलकर खाक हो गया हलाकि दमकल की पाँच गाड़िया मौकी पर पहुची और आग को काबू में खिया खिया यूपी के महुबा में सड़क बिजली पानी जासी मूलभूस सुबिधा नाम मिलने से परिशान लोगों ने अपने घर के बाहर मकान बिकाओ है के पोस्टर लगा दिये जिन में लिखा है डेस्ट के कारण मकान बिकाओ है हर दोई में रेलवे करमचारियों ने एलेसी पर शहिद हुए जवानों के सम्मान में चीन का भहिशकार करने की शपत ली और शहिद जवानों को नमन क्या QPK वारांटसी में योग दिवस से एक दिन पहले हजारों लोगों ने योग हिया इस दोरान लोग सोशल डिस्टेंसिंग का खयाल रखना भूल गए खेदरबाद के डुंडी गल में वायू सेना अकैडमी में कमबाइन गिरिजेशन परेट हुई जिसमें भारती वायू सेना का दमखम दिखाई दिया इस परेट में एरचीफ मार्शल आर्केस भदोरिया भी शामिल हुए और कहा कि लद्दाक की गलवान घाटी में हमारे शूरवीर के बलिदान को कभी व्यर्थ नहीं जाने देंगे पश्रमंगाल के मेधिनापूर में बीजेपी कारकरताओं ने चीन के खिलाफ शान्ती मार्श रिकाला जसमें वो चीन को पूरी तरीके से बहश्कार करने की अपील करते देखे हिमाचल प्रदेश के एक नौर में लोगों ने गलवान घाटी पर 20 जवानों की शाधत को नमन किया और चीन के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन किया पशिमागाल में बीजेपी महिला मोर्चा ने वामपंच सोच वाले अखवार गण शक्ती आर्टिकल को बंद करने की मांग करते हुए मंता सरकार के खिलाफ मोर्चा निकाला हलाकि प्रदर्शन बरता देख पुलिस उने जबरन गाड़ियों में भर कर थाने ले गई और इस वक्त की बड़ी खबर आपको दिखा रहे है दिली में सरकारी कॉरंटीन का फैसला वापस लिया है फैसला फैसले को दिली हाई कोट में दी गई थी चुनौती पाच दिन के सरकारी कॉरंटीन का फैसला वापस लिया गया है दिल्ली के उपराजपाल अनिल बैजल ने राजधानी में कोरोना के मरीजों को 5 दिन institutional quarantine में रखने के फैसले को वापस ले लिया है दिल्ली के उपराजपाल ने अपने आदेश में कहा है कि वैसे कोरोना positive मरीज जिन्हें अस्पताल में भरती कराने की जरूरत ना हो और उनके घर में home isolation के लिए पर्याप सुभधार ना हो उने ही 5 दिनों के लिए institutional quarantine में भेजा जाएगा आपको बतादे कि वैजल के इस फैसले को दिल्ली हाई कोट में भी चुनौती दी गए थी तो अब इस फैसले को वापस ले लिया गया है जो 5 दिन के सरकारी quarantine के फैसले को वापस दिली सरकार ने LG के फैसले का विरोध किया था तो LG की तरफ से ये काया गया था कि जिनके घर में home isolation की सुभधा प्रॉपर नहीं हो सकती और वो ऐसे लोग हैं जो कोरणा positive हैं तो उनको 5 दिन सरकारी quarantine में रखा जाए लेकिन इस फैसले का विरोध किया गया, जिसके बाद आब इस फैसले को वापस ले लिया गया है, पाजिन के सरकारी quarantine का फैसला वापस लिया गया महराश में पुलिस कर्मियों पर कोरोना संकर्मित गहरायास महराश में अब तक 3960 पुलिस कर्मी कोरोना संकर्मित पाए गए है अब तक 46 पुलिस कर्मियों की राज में जान गई है मुंबई में 2349 पुलिस कर्मी कोरोना संकर्मित बताया जा रहे हैं जहां पर महराश में पुलिस कर्मियों पर कोरोना संकट 11 आया है महराश में अब तक 3960 पुलिस कर्मी कोरोना पॉजिटिव हुएं अब तक 46 पुलिस कर्मियों की राज में जान गई है मुमें में 2349 पुलिस कर्मी कोरोना संक्रमित है पाकिस्तान सीमा पार्ट से हिंदुस्तान में हो रही गतिविधियों पर नजर बनाए रखना चाहता है इसलिए उसने जम्मू के कठ्वा के पास हत्यारों से लेस ड्रोन का इस्तिमाल किया ताकि भारती सेना की मुव्मेंट को ट्रेक कर सके लेकिन पाकिस्तान अपनी घिनोनी साज़शों से बाज नहीं आ रहा है कभी अलोसी का उलंगन कर गोले बारी करता है तो कभी आतंकियों से हमले करवाता है ना जाने कब इस नापाक पाक को समझाएगा कि वो लाख कोशिश कर ले सेना का कुछ नहीं बिगार पाएगा भारत की तरफ आँख उठा कर देखना उसके लिए किसी मुसीबत से कम नहीं है क्योंकि जब जब पाक ने भारतिय सेना पर आँख उठाया है तब तब हमारे जाबाजों ने मुह तोड़ जवाब पाकिस्तान को दिया है इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान भारत के गुस से आक्रोश का शिकार कई बार बन चुका है तो वहीं भारतिय सेना की तरफ से की गई कार्रवाई के बाद पाकिस्तान बौखला गया है पाकिस्तान की तरफ से लगातार भारतिय सीमा की रेकी करने का प्रयास किया जा रहा है हाली में भारतिय सीमा में रेकी करने के मकसद से भेजे गए पाकिस्तानी ड्रोन को बीएसेफ ने मार गिराया है B.S.F. के गश्टी दल ने सुभे करीब पांच बच कर दस मिनट पर सीमा चौकी पंसार के छेतर में आसमान में एक ड्रोन को मंदराती देखा उन्होंने बताया कि B.S.F. जवानों ने नौ गोलिया चलाई और ड्रोन को भारतिय छेतर में 250 मीटर अंदर की ओर मार गिराया त्रोन के जरिये हत्यारों की तसकरी करने की पाकिस्तान की कोशिश नाकाम कर दी गई है यह सारा कुछ करते करते करीबन एक साल से चल रहा है पाकिस्तान की तरफ से लगातार अटेंट्स हो रही है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान की तरफ से आए इस ड्रोन में कुछ हत्यार भी बढ़े हुए थे ड्रोन से एक M4 US मेड राइफल, दो मैगजीन और साथ राउंड, साथ ग्रेनेट बरामद हुए है ये डिलेवरी किसी अली भाई नाम के युवक के लिया आए थी और ड्रोन के साथ उसका नाम भी था ड्रोन आट फीट का था ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि कठ्वा सेक्टर में BSF के पंसार पोस्ट के सामने से पाकिस्तानी साइड से ये ड्रोन कंट्रोल किया गया लेकिन इस प्लान को भारत के वीर सपूतों ने फेल कर दिया है भारती वाई सिना अधिक्ष रेयर चीफ मार्शल आरकेस भधौरिया हैदरबाद में सयोक तिसनातक परेड में शामिल हुए वहाँ भारती वाई सिना अकाजमी में उन्होंने सीमा पर हुई हिंसक छड़क को लेकर कहा कि सैन वारता के दौरान समझोते के बाद भी चीफ की कारवाई अस्विकार है साथ यारकेस भधौरिया ने काए कि लेसी में मौजूदाय सिती को शांती से हल किया जाए उन्होंने काए कि हमारे श्रेत्र में सुरक्षा परिदर्श से ये बताता है कि हमारे सश्चत्र बल हर समय तयार और सतर्क रहते हैं जट्लाण पया आ परिद्धित आप लेस में एंगरों को अविलेस जाता है आप पर देख से खिए अरी चुटित आप आप देख वीच विलेस्ट चिए दो लेख से इट्ट आप एंग पो ले पाद में आदिएए कर दो सकतोर के प्लाइश करने करना कि अचया कहीं उत्याइश कि अवस्टाइश कर प्हार गार्वकार थो हुआ है। अच्यात भी अजिग अच्यार इंख में लगए अच्या इंट्टी निट थार्म करता है? Beyond LAC, be it all the air deployments, their posture, the kind of deployments, we have full analysis and we have taken necessary actions that we need to take to handle any contingency that may come up with this kind of deployment. पर बयान दिया है, पियम के साथ गरीब कल्यान रोजगार अभ्यान योजना के शुबारम के मौके पर बोलते हुए नितीश ने क्या दिया कि कुछ लोगों की तो आदिते ही अलग-अलग होती हैं, पावंदी के बाद भी वो चल कर आ गए, आई आपको नितीश का वो बयान स जादा आई और बाकी बहुत सारे लोग तो बीस लाग से ज़्यादा और बाकी लोग तो कुछ आ गये अन्य मार्क से सड़क मार्क से भी और कई लोगों की तो आदत अलग-अलग होती है तो बहुत लोग तो पैदाल और कैसे-कैसे भी जब इस पर पावंदी थी तब भी चलकर आते रहे वो तो एक अलग प्रस्त है और वहीं पिया मोदी ने आज प्रवासी मज़ूरों के लिए रोजगार की समस्या को देखती हुए गरीब कल्यान रोजगार अभ्यान योशना शुबारम क्या है जोरान बिहार, मद्रप्रदेश, उडिशा, उत्रप्रदेश, जारखन और राजस्तान के मुख्ममंत्री भी मوجود रहे, बिहार के मुख्ममंत्री इन्दिश कुमार और डेप्टीसियम सुशील मोदी भी इस मौके पर मौजूद रहे, खास बात ये रही कि स्योशना को बिहार के खगड़िया से लौँच क्या गया और बिहार के सबसे मौके को हाथ से नहीं जाने दिना चाहती बीजेपी को इस बात का अंदाजा है कि शहरों से बुरे हालात में अपने घरों को लोटे बिहार के प्रवासी मजदूर बिहार में सियासी समयकरन बदल सकते हैं उस पर हाल ही में चीन से गलवान छड़प में शहीद होने वाले बिह बिहार के सपूतों को लेकर भी जमीने इस तर पर खासा नाराज की है इसलिए प्याम मोदी ने अपने समोधन के दौरान ना सिर्फ बिहार के शहीद जवानों को याद किया बलकि शहरों से लोटे बिहार के प्रवासी मजदूरों से भी बात भी की गडिया से शुरू हो रहा यह गरीब कल्णार रोजगार अभ्यान इसी भावना इसी जरुरत को पूरा करने का एक बहुत बड़ा माध्यम है बिहार, उत्रप्रदेश, जारखन, ओडिसा, मद्दप्रदेश और राजस्तान इन छे राज्यों के 116 जिलों में यह अभ्यान पूरे जोर सोर से चलाया जाएगा स्रमीकों और कामगारों को गर के पास ही काम दिया जाएगा जारकार ने सुरू कर दिया गरीब कल्यान रोजगार अभियान यह भूती लोगों के लिए राहत पहुचाने वाली योजना है और आप लोगों ने यह तै कर लिया कि जिस जिले में किसी भी राज्य के जिस जिले में बाहर से काम करने वाले 25,000 और उससे अधिक लोग आए हैं उन जिलों का चेन आप लोग यह किया गया है और जैसा कि मानने मंत्री जी ने भी का और हम लोगों को भी मालूम है कि 6 यह बड़ी खुसी की बात है और आप सब लोगों ने इस मामले में जो कुछ भी अभी मानने मंत्री जी ने भी बता दिया और जो हम लोगों को जानकारी मिली है किसमें केंदर सरकार को सिर्फ अकेले गरीब कल्यान रोजगार अभियान में पच्छास अजार करोर रुपे स ज़्यादा खर्च करना पड़ेगा तो यह खुसी की बात है कम से कम जो लोग बाहर से आये हैं उन लोगों को केंदर सरकार की तरफ से यह जो राहत दिया जा रहा है यह बहुत ही प्रसंसनी है अनलोक वर्ण के दौरान लगातार पेट्रोल और डीजल की कीमते बढ़ रही है जिससे लोगों की परिशानी बढ़ गई है ग्रामी इलाकों में जोहांकिसान परिशान है वहीं शेरी इलाकों में मध्यम वर्गी परवारों की जेब पर पोच पढ़ गया है राहसान की और तरनामारी ऑथ भड़रों है फॉलिक परेशान हो रही है और फॉफे लिग पढ़ा रहे है परेशान का रही है क्या करति पाहरा ने को लाया के पेट्रल के लिब आए बच्छों के लिब आए पढ़ाई क्या रोह किसके लिए रेक्याय कि आइए आई जिंग आए जिले ह। इसनी पर बंट खुड़ा है हम उसको लगा हुड़ा हम इसको नागी बहुत परेसां है तीन वहीं नहीं नहीं है और दोगा से इंदर जो प्रोग की सब्सक्राइब कि देश में लगातार बढ़ रहे हैं। कि दाम को लेकर आम आदमी पर महंगाई की मार पड़ी है। मेरा नाम अभीनेश है। कि दाम को बढ़े हुए है। फिर भी सरकार को इस बारे में सोचना चाहिए कि जो पर्मनेंट 10 दिन में पंदरा दिन में जो रेट बढ़ रहे हैं। इस पर थोड़ा रोक होना चाहिए। और इसमें जो भी कुछ पैसे में बढ़ उतरी हो रही है उस पर पॉकेट पर थोड़ा असर पड़ता है। अब देखना यह है कि इन डीजल पेट्रोल के रेटों में कोई कमी अब आती है या इसी तरीके दे बढ़ करके लोगों की समस्यां को बढ़ाती रहेगी। कानपूर से आसिस कुमार जंतन्स टीवी। तो त्युल के दाम लगातार बढ़ रहे हैं 14 दिन पहले के दाम और आज के दामों में कितना फर्क है यह हम आपको दिखा रहे हैं कुलकाता में 73 रुपए प्रती लीटर था 14 दिन पहले और कुलकाता में आप 80 रुपए 62 पैसे हो गया है चेने में 74.65 था 14 दिन पहले यानि कि 74 रुपए लीटर था और अब चेने में 82.27 रुपए लीटर हो गया है आज के दाम यह हैं तो 14 दिन में कितना फर्क आया है पेट्रोल और डीजल के डामों में यह हम आपको दिखा रहे हैं